कोरोना से ठीक हो चुके मरीजों में फंगल इन्फेक्शन के कई मामले सामने आ चुके हैं। ब्लैक, white और yellow fungus के बाद अब Madhya Pradesh में कोविड से ठीक हो चुके मरीज में ग्रीन फंगस का मामला सामने आया। रिपोर्ट्स की माने तो ये देश का पहला मामला है। Indore के 34 साल के पेशेंट को कोरोना से ठीक होने के बाद मंगलवार को एयर एम्बुलेंस के थ्रू मुंबई के Hinduja Hospital भेजा गया। Aspergillus एलर्जिक फंगस से पैदा होने वाला इन्फेक्शन है। ये घर के अंदर और बाहर हर जगह पाया जाता है। जिस वातावरण में इसके स्पोर्स मौजूद हो उसमें सांस लेने से संक्रमण हो सकता है। हालांकि ये हर किसी को नहीं होता, लेकिन जिनका इम्यून सिस्टम कमज़ोर है और जिन्हें लंग से संबंधित कोई बीमारी है उन्हें इससे संक्रमित होने का खतरा ज़्यादा है। बता दें कि लोगों के मन में ये डर है क्या ये एक दूसरे से इंसान में फैल सकता है या नहीं। तो आपको बता दें कि US Center for Disease Control and Prevention के मुताबिक Aspergillus से एलर्जिक रिएक्शंस, लंग इन्फेक्शंस और शरीर के दूसरे अंगों में संक्रमण हो सकता है। हालांकि ये संक्रामक बीमारी नहीं है और एक इंसान से दूसरे इंसान में नहीं फैलती है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए Boldsky को सब्सक्राइब करना ना भूलें।